अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 19, जिसका नाम है Ham Naujavan Hai। ये एक nazm है। nazm तो आप लोग जानते ही होंगे, मतलब कविता, पोएम, ठीक है। तो ये जो nazm है इसके मुसन्निफ़ यानी कि राइटर है parwez shahdi। मतलब इस चैप्टर के मुसन्निफ़ कौन है? Parwez shahdi। ज़रा इनके बारे में समझ लेते हैं, फिर हम लोग Ham Naujavan Hai chapter की मतलब nazm की तरफ चलेंगे और उसका खुलासा करेंगे। सबसे पहले मुसन्निफ़ के बारे में देख लीजिए। Parwez shahdi का जो पूरा नाम है वो है सैयद इकराम हुसैन, ठीक है। और उर्दू शायरी में ये Parwez shahdi के नाम से मशहूर हो गए। इनका जो रियल नाम है ना वो सैयद इकराम हुसैन है, लेकिन उर्दू शेर व शायरी किया करते थे और उसकी वजह से वो Parwez shahdi के नाम से क्या हो गए, मशहूर हो गए, फेमस हो गए, ठीक है। इनका वालिद का नाम क्या था? सैयद अहमद हुसैन, ये याद रखना है। Parwez shahdi की पैदाइश हुई थी 30 सितंबर 1910 ईस्वी को पटना सिटी के लोधी कटरा कोई जगह है वहाँ पर, ठीक है। Parwez shahdi मदरसा निज़ामिया में अरबी, फ़ारसी और उर्दू के तालीम भी हासिल की। मदरसा निज़ामिया में अरबी, फ़ारसी और उर्दू ये तीनों की तालीम हासिल की, ठीक है। और 1925 ईस्वी को कलकत्ता यूनिवर्सिटी से मैट्रिक और पटना यूनिवर्सिटी से 1930 ईस्वी में ऑनर्स किया, ठीक है। 1925 ईस्वी में इन्होंने कलकत्ता यूनिवर्सिटी से मैट्रिक का इम्तहान पास किया और पटना यूनिवर्सिटी से इन्होंने 1930 ईस्वी में ऑनर्स किया, ठीक है। 1934 ईस्वी में उर्दू में एमए किया और 1935 ईस्वी में फ़ारसी में भी एमए कर लिया। 1934 ईस्वी में उर्दू में एमए कर लिया और 1935 ईस्वी में फ़ारसी में भी एमए कर लिया, ठीक है, याद रखना है। आखिर में सुरेंद्रनाथ कॉलेज कोलकाता में उर्दू के लेक्चरर बहाल हुए और उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में क्या हो गए, वाबस्ता हो गए। मतलब उन्होंने लास्ट में जो क्या जॉब की थी, कहाँ पर, सुरेंद्रनाथ कॉलेज में, जो कि कोलकाता में है, और वहाँ के वो उर्दू के लेक्चरर बहाल हुए थे, मतलब उस कॉलेज में उर्दू के लेक्चरर थे। और उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में वहाँ से रिटायरमेंट हो गई उनकी, वो वहाँ से हट गए, ठीक है। उसी दौरान उनकी शादी तालीम याफ्ता फजीलतुन्निसा बेगम से हुई थी। उसी दौरान उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी से में जब वो रिटायरमेंट हो गए, उसी दौरान क्या हुआ था, Parwez shahdi का शादी किससे हो गया था, फजीलतुन्निसा बेगम से, जो कि बहुत ज़्यादा तालीम याफ्ता थी, मतलब वो पढ़ी लिखी थी, ठीक है। उन्होंने पहला शेर 8 साल की उम्र में कहा, मतलब जब वो 8 साल की उम्र में थे, जब वो 8 साल के थे तो उन्होंने पहला शेर ही लिख डाला। और उसके बाद शुरू शुरू में वो क्या करते थे, इकराम तखल्लुस रखते थे, फिर परवेज़ तखल्लुस रखना स्टार्ट किए। मतलब जो अपने शेर में नाम इस्तेमाल करते थे Parwez shahdi, वो शुरू शुरू में इकराम नाम इस्तेमाल करते थे, मतलब उनका इकराम तखल्लुस था, लेकिन बाद में उन्होंने परवेज़ लगाना स्टार्ट किया और उनका परवेज़ तखल्लुस बन गया, ठीक है।
कसरत नोशी की वजह से 5 मई उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को इंतकाल हो गया। मतलब वो ज़्यादा शराब पीते थे और उसके नशे में उन, उन, उनका क्या हो गया, 5 मई उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी को इंतकाल हो गया। ठीक है, इनका शेरी मजमुआ है, मतलब शेर व शायरी का किताब है, दो ठो आप लोगों के बुक में दिया है, एक रक़्स हयात और दूसरा तसलीस हयात। ये दोनों आप लोगों को याद रखना है। शेरी मजमुआ किसका, parwez shahdi का है, शेर व शायरी का किताब है दोनों। ठीक है, ये याद रखना है। तो ये हो गया parwez shahdi के बारे में कुछ डिटेल्स। अब चलिए हम लोग समझते हैं इस nazm को और देखते हैं कैसे parwez shahdi इस nazm को लिखे हैं। तो मैं आप लोगों का उर्दू का बुक ले लेती हूँ, दरख्शा वाला, और इस चैप्टर को मैं निकालती हूँ फटाफट और समझते हैं इसको। देखिए, हम नौजवां हैं इस चैप्टर का नाम है, टाइटल है, और इससे आप लोगों को मालूम चल जा रहा है कि इसमें किसकी बात की जा रही है, नौजवानों की बात की जा रही है, मतलब इसमें जवान लोगों की बात की जा रही है। और इस चैप्टर में parwez shahdi नौजवानों के सोच के बारे में बता रहे हैं कि वो क्या सोचते हैं, क्या चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें। चलिए हम लोग इस nazm को पढ़ते हैं और समझते हैं। सबसे पहले लाइन में parwez shahdi लिखे हैं कि हम नौजवां हैं जाने बहारा, मर्ग खज़ा हैं, शादाबियों का गुलशन बदामा एक कारवां है, जाम व सुबह की कैफ़ व नमू रूह तपा है, हम आतिश गुल की रक़्स करती चिंगारियाँ हैं, हम नौजवां हैं। ये एक बंद हुआ, ठीक है, ये क्या हो गया, एक बंद। अब इस एक बंद का मैं खुलासा कर देती हूँ, इसका मतलब समझा दे रही हूँ। देखिए, हम नौजवां हैं मतलब इसका मतलब है कि हम नौजवान हैं, जाने बहारा मतलब हमारी वजह से ही बहारों में जान आती है, मर्ग ख़िज़ा है यानी कि ख़िज़ा है, हमारे वजह से ख़िज़ा की मौत होती है। ख़िज़ा का मतलब होता है बंजर, पतझड़, ठीक है। तो हम अगर जहाँ पर जाते हैं वहाँ पर बंजर नहीं रहता, वहाँ पर हरी भरी मतलब पेड़ पत्ते और वहाँ पर बहारें गुलशन आ जाती हैं, ठीक है। शादाबियों का गुलशन बादामा एक कारवां है, मतलब बोल रहे हैं कि गुलशन में शादाबी हमारे वजह से ही आती है। हम फूलों के अंदर एक तरह की चिंगारी है, हम कुछ भी कर सकते हैं, हम हमारे अंदर इतनी ताकत है कि हम कुछ भी कर सकते हैं। हमारे वजह से ही फूलों के अंदर जिस तरह चिंगारियाँ होती है, बिल्कुल उसी तरह हम लोगों के अंदर भी एक तरह की चिंगारी है, ठीक है। ये हो गया पहले बंद का खुलासा, पहले बंद का मतलब। दूसरे बंद में क्या लिखे हैं parwez shahdi, वह हूँ दफातिर या दरसगाही या कारखाने, जज्बात के या अफ़कार के हूँ वह आशियाने, शब्जे के मसनद काले धुएँ के शामियाने, सुनकर सदाए साज जवानी सब नग़मे ख़वां हैं, हम नौजवां हैं। देखिए, इसमें बोल रहे हैं चाहे वो दफ्तर क्यों ना हो, चाहे वो दर्सगाह क्यों ना हो, दर्सगाह मतलब समझते हैं स्कूल कॉलेज, तो चाहे वो दफ्तर क्यों ना हो, कोई भी दफ्तर क्यों ना हो, चाहे वो स्कूल कॉलेज क्यों ना हो, चाहे वो कोई कारखाना क्यों ना हो, कारखाना मतलब फैक्ट्री, चाहे वो फैक्ट्री क्यों ना हो, या फिर कोई लिखने पढ़ने की बात क्यों ना हो, या फिर कोई किसी भी चीज़ को सोचने की बात क्यों ना हो, बड़ी बड़ी बिल्डिंग क्यों ना हो, चाहे वो घर क्यों ना हो, मतलब हर जगह आप लोगों को क्या मिलेगा, नौजवान ही देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें ये बात बताने की कोशिश की है parwez shahdi, ठीक है। हर जगह आप लोगों को नौजवान ही दिखेगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे बंद में क्या बोल रहे हैं, भीगी हंसी फिर कैफ व नमू का हक मांगती है, तस्कीन ज़ौक़ जामे व सुबह का हक मांगती है, बज़्म जवानी में हाय हू का हक मांगती है, बारूद मलकर किसको डराती है, या झूरियाँ हैं हम नौजवान हैं। इस मतलब बंद में parwez shahdi कहना चाह रहे हैं कि ये जो मतलब इस दुनिया है, इस दुनिया की खूबसूरती है वो सिर्फ नौजवानों की वजह से है, और उसके साथ साथ ये जो दुनिया है वो नौजवानों से कुछ मांग रही है, कुछ मांगती है। और वो क्या मांग रही है कि इस दुनिया में जो भी प्रॉब्लम है उसको तुम लोग सॉल्व करो, मतलब जो भी परेशानी आ रही है उसको तुम लोग झेलो, इस दुनिया को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाओ, ठीक है। जो कोई भी समस्या आ रही है उसको तुम लोग फेस करो और उसका समाधान निकालो। मतलब ये दुनिया मतलब क्या मांग रही है, नौजवानों से ये चीज़ मांग रही है कि तुम तुम्हारी ज़िंदगी में जो भी प्रॉब्लम है, जो भी समस्या है उसका सामना करो, ठीक है। आगे क्या बोल रहे हैं, शोले गज़ब के रहते हैं रक्सा कल्ब व जिगर में। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे दिल में है वो अजीब, हमारे दिल के अंदर एक शोला है जो कि आग की तरह जल रहा है। फिर सांसें हमारी सूरज की किरणें शौक शहर में, सुराख कर दी कर दे जुल्मत कदों की दीवार व दर में, सोच दर्रों से अपनी निगाहें आतिशे फिसा फसा है हम नौजवान हैं। इस लाइन में बोल रहे हैं, ये हो गया एक बंद। इस लाइन में बोल रहे हैं कि जो हमारे अंदर दिल है उस दिल में एक शोला सा है और वो शोला क्या है, आग की तरह जल रहा है सुबह के शौक़ में, यानी कि अच्छे दिन के शौक़ में, उस मतलब उसको पाने के शौक़ में हमारे सांसें जो है वो भी सूरज की किरणों की तरह जल रही हैं। जिस तरह सूरज की किरणें निकलती है उसी तरह हमारे जो सांसें हैं वो सूरज की किरणों की तरह जल रही हैं। ये जलन ऐसी है कि अंधेरे में भी क्या कर सकती है, रोशनी ला सकती है। मतलब कहीं अंधेरा जगह है उसमें भी रोशनी आ जाएगा जिसका, और इस मतलब जलन का असर, ये जो हमारी सांसें जो जल रही हैं, इस जलन का असर हमारी आँख पर साफ साफ दिखता है। हमारी आँखों को देखकर लगता है कि हमारी आँखें ज्वालामुखी बन गई हैं। मतलब अच्छे दिन कुछ नए करने की मतलब सोच में, नए करने की शौक़ में हमारे अंदर जो जलन है और हमारी जो सांसें मतलब सूरज की तरह जल रही हैं और हमारी आँखों पर एक तरह का ज्वालामुखी दिखाई दे रहा है, ये सब किसके वजह से है, नए नए शौक़ को पूरा करने की वजह से, नई नई चीज़ें मतलब लाने की वजह से, शुभ दिन लाने की वजह से, ठीक है। बाग निशात हुस्न व मोहब्बत लेकर रहेंगे, सुबह तबस्सुम शाम मुसर्रत लेकर आएंगे, जो छिन गई है वो अपनी जन्नत लेकर रहेंगे, बेकार बरहम बूढ़े जहन्नम का पासबान है हम नौजवान हैं। मतलब इस लाइन में parwez shahdi बोल रहे हैं, ये लास्ट बंद है, ठीक है।
जो बाग हमसे छिन गया है, जो खूबसूरत बगीचा छिन गया है, उस खूबसूरत बाग को हम वापस लेकर रहेंगे। जो हुस्न व मोहब्बत छिन गया है वो भी हम लेकर रहेंगे, सुबह भी लेकर रहेंगे, शाम भी लेकर रहेंगे, और जो हमसे जन्नत छिन गई है वो भी लेकर रहेंगे। चाहे उस जन्नत का हिफाजत करने वाला कितना भी मुझसे नाराज़ क्यों ना हो, हम उससे कोई दिक्कत नहीं है, हम उस जन्नत को लेकर रहेंगे, Hamnaujavanhai। ठीक है, ये इसी के साथ आप लोगों का ये जो nazm है वो कंप्लीट होता है। और एक और बात, ये जो nazm है ना, ये parwez shahdi Kolkata में गए थे, वहाँ पर नौजवानों का जुलूस था, उसी में ये nazm इन्होंने पढ़ा था parwez shahdi। तो इससे क्या सीख मिलती है? इस nazm में जो parwez shahdi है वो यही बात बताने की, यही सीख देने की कोशिश किए है कि अगर नौजवान चाह दे तो वो कुछ भी कर सकता है, अगर वो नहीं चाहे तो वो कुछ भी नहीं कर सकता है, है कि नहीं। मतलब अगर वो चाहे कि देश किसी भी मुल्क को वो बना दे, तरक्की याफ्ता कर दे, ठीक है, तो उसको वो नौजवान बना सकता है, क्योंकि देश के नौजवान से ही कोई भी देश चलता है। अगर वो चाह दे तो किसी भी मुल्क को, किसी भी देश को तरक्की याफ्ता बना सकता है। ठीक है, अब चलिए ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं, बहुत अच्छे तरीके से इसको समझ भी लेते हैं। मुख्तसर तरीन सवालात यानी कि अति लघु उत्तरीय से स्टार्ट है। सबसे पहला सवाल है, parwez shahdi की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो ये आप लोग खुद से लिखेंगे। तो ये parwez shahdi का जो पैदाइश हुआ था वो 30 सितंबर 1910 ईस्वी को पटना सिटी के लोधी कटरा जगह पर हुआ था। तो ये आप लोग खुद से नहीं लिख लेंगे, बिल्कुल लिख लेंगे। तो दूसरा सवाल है, कितने साल की उम्र में parwez shahdi के वालिदैन इस दारफाने से रुखसत हो गई? मतलब क्वेश्चन का कहने का ये मतलब है कि कितने साल की उम्र में parwez shahdi कितने साल के थे कि उनकी वालिदैन यानी कि माँ का इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। तो इसका ज़िक्र आप लोगों के बुक में कहीं नहीं दिया है, इनकी माँ का भी ज़िक्र नहीं दिया है कि कितने साल की उम्र में उनकी माँ का इंतकाल हो गया। लेकिन कोई भी दिक्कत नहीं है, मैं बता दे रही हूँ कितने साल की उम्र में। तो देखिए, उनका माँ का इंतकाल हुआ था जब parwez shahdi तालिब इल्मी के ज़माने में थे, मतलब जब स्टूडेंट लाइफ उनका था, मतलब वो अभी पढ़ रहे थे, एजुकेशन ले रहे थे, शिक्षा ले रहे थे, तभी उनकी माँ का क्या हो गया, इंतकाल हो गया। तो आप लोग इस तरह लिख दीजिएगा इसको कि parwez shahdi के वालिदैन का इंतकाल parwez shahdi के तालिब इल्मी के ज़माने में हो गया। ठीक है। तीसरा सवाल है, parwez shahdi की अहलिया का नाम क्या है? ठीक है, यानी कि parwez shahdi के वाइफ का क्या नाम है? तो वाइफ का नाम है फजीलतुन्निसा बेगम यहाँ पर। ठीक है। चौथा सवाल है, parwez shahdi के किसी दो शेरी मजमुआ का नाम लिखिए, यानी कि उनका दो शेरी मजमुआ, शायरी का किताब का नाम लिखना है। तो मैं ऑलरेडी लिख दी हूँ, शायरी मजमुआ पहला है रक्स हयात, दूसरा है तसलीस हयात, तो इसका आंसर हो गया। पांचवा सवाल है, तसलीस हयात की इशाअत कब हुई? यानी कि जो तसलीस हयात नाम का शायरी मजमुआ है ये कब इसका मतलब पब्लिश हुआ, कब प्रकाशित हुआ? तो ये हुआ था आज़ादी के बाद। इसमें कहीं नहीं दिया है आप लोगों के बुक में कि तसलीस हयात का कब मतलब प्रकाशित हुआ बुक, लेकिन मैं अपने से बता रही हूँ तसलीस हयात जो है वो आज़ादी के बाद इसका प्रकाशन हुआ था। ठीक है।
अब आगे है मुख्तसर सवालात, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न। इसमें सबसे पहला सवाल है कि parwezshahdi की तसनीफ़ात पर मुख्तसर रोशनी डालिए। मतलब parwezshahdi की ऑथरशिप पर आप लोगों को रोशनी डालना है, वो क्या क्या लिखे हैं, कैसे लिखा करते थे, ये सारी चीज़ें आप लोगों को बता देना है, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट का आंसर। दूसरा सवाल है parwezshahdi की शायरी पर पांच जुमले लिखिए। मतलब parwezshahdi कैसे शेर व शायरी लिखा करते थे वो आप लोगों को बताना है, उन पर उनकी शायरी लिखने पर पांच जुमले लिख देना है, तो आप पांच सेंटेंस में खुद से लिखिएगा, ठीक है। तीसरा सवाल है ज़ेर निसाब nazm Hamnaujavanhai के पहले बंद की तशरीह कीजिए। लीजिए, सवाल तो पूछ ही दिया है। ये जो आप लोगों का nazm है hamnaujavahai, इसके पहले बंद का आप लोगों का तशरीह करना है। पहला बंद मैं आप लोगों को बताई थी ना, क्या है पहला बंद? हम नौजवां हैं जाने बहारा, मर्ग ख़िज़ां है, शादाबियों का गुलशन बदामा एक कारवां है, जाम व सुबह की कैफ़ व नमू रूह तपा है, हम आतिश गुल के रक्स करती चिंगारियाँ हैं, हम नौजवां हैं। ये हो गया पहला बंद, और इसी का आप लोगों का तशरीह करना है, खुलासा करना है कि इसका मतलब क्या हुआ। तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुकी हूँ, आप लोग खुद से लिख लेंगे, इसका खुलासा कर लेंगे, ठीक है। चार नंबर सवाल है जदीद nazm के बारे में मुख्तसरन लिखिए। और पाँच नंबर सवाल है मुखम्मस nazm किसे कहते हैं। ये दोनों का आंसर आप लोग खुद से लिखेंगे, ठीक है। वैसे मैं थोड़ा सा यहाँ पर हिंट दे दे रही हूँ कैसे लिखेंगे आप। जदीद nazm जो मौजूदा ज़माना है उसके हालात और ज़िंदगी के बारे में, हकीकत के बारे में लिख देना nazm के तौर पर क्या कहलाता है, जदीद nazm कहलाता है। मतलब मौजूदा ज़माने की हकीकत, रियलिटी को बताना, वो कोई झूठा ना हो, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, जदीद nazm। और मुखम्मस nazm जो है ना, ये मुखम्मस शब्द जो है ना, ये अरबी लफ्ज़ खम्स से आया है। अरब, अरबी लफ्ज़ है ये खम्स, खम्स से बना है मुखम्मस। खम्स का मतलब होता है पाँच, यानी कि मुखम्मस nazm उसको कहते हैं जिसमें सिर्फ पाँच बंद हो, ठीक है, उसको बोलते हैं मुखम्मस nazm। तो ये आप लोग चार और पाँच खुद से लिखिएगा, और वैसे अगर क्वेश्चन आंसर का वीडियो आएगा तो उसमें मैं हर चीज़ बताऊंगी ही। अब आगे है तवील सवालात, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल है parwezshahdi की शायरी का तनकीदी जायज़ा लीजिए। इसमें आप लोगों को बताना है कि parwezshahdi जो शायरी लिखा करते थे उसमें क्या गलती है और क्या अच्छाई है, क्या बुराई है, ये आप लोगों को जायज़ा लेना है, ठीक है। तो ये आप लोग खुद से करेंगे। दूसरा सवाल है ज़ेर निसाब nazm Hamnaujavanhai का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए। मतलब इस nazm को पढ़ने के बाद आप लोगों को क्या ख्याल आया, इसका मतलब क्या है, मीनिंग क्या आप लोगों को बताना है, ठीक है, ये आप लोग खुद से करेंगे। दूसरा सवाल है खाली जगहों को भरकर मिसरे मुकम्मल कीजिए। मतलब यहाँ पर दिया है nazm और उसमें से कुछ कुछ लफ्ज़ को हटा दिया है, खाली जगह दे दिया। अब वहाँ पर आप लोगों को nazm को पढ़ना है और जो खाली जगह है वहाँ पर ले जाकर लफ्ज़ को भर देना है। तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 19 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 20 को स्टार्ट करेंगे। ये 19 ही ना चैप्टर है, हाँ, और नेक्स्ट वीडियो में 20 को स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।